तो आज की हमारी इस ऑनलाइन क्लास में हम आपके साथ डिस्कस कर रहे हैं VBA micro programming के ऊपर। जी हाँ, VBA micro programming के ऊपर हम आज बात करेंगे और आज बात करेंगे कोड कंसेप्ट के ऊपर। हमने कल बात की थी फंडामेंटल के बारे में, फंडामेंटल VBA Excel के बारे में। आज हम बात करेंगे कि VBA का यूज कहाँ होता है। कुछ थ्योरेटिकल भी होगी, कुछ प्रैक्टिकल भी होगी आज की क्लासेस। तो अभी जो हमारा सेक्शन चल रहा है वो कोड कंसेप्ट का सेक्शन चल रहा है। तो लास्ट क्लासेस में हमने VBA concept को समझाया था, क्या क्या करना चाहिए, क्या क्या नहीं करना चाहिए, यूज किए थे। तो आज हम क्लास स्टार्ट करते हैं कि VBA कहाँ इस्तेमाल करना चाहिए। सबसे पहली बात जान लीजिए, क्योंकि ऐसा तो नहीं है कि आपको बॉस ने एक रिपोर्ट भेजा और आप उसको VBA code करने लगे। तो VBA का यूज जो होता है वो होता है डेली यूजेस पे, रिपीट वर्क पे। जैसे आपके पास 2 या 3 या 4 फाइल है जिसपे आप घंटे 2 घंटे का टाइम लगा के रिपोर्ट बनाते हैं और उसको भेजते हैं। तो ऐसे रिपोर्ट को आप VBA के जरिए ऑटोमेट कर दे ताकि घंटे 2 घंटे का टाइम आपका बच जाए और बेसिक सेकंड में हो जाए। ओके, तो सबसे पहले क्या है, रिपीटेड वर्क। तो सिचुएशन होती है पहले रिपीटेड वर्क, क्योंकि आप ऐसे काम करेंगे जिसपे रिपीटेड, जैसे मुझे देख लीजिए, मुझे हर घंटे एक मेल करनी पड़ती है अपने स्टूडेंट को, बैच को, उसके प्रोजेक्ट वगैरह, वीडियो वगैरह मुझे मेल करनी पड़ती है। तो हर बार मुझे जीमेल पे जाके कंपोज करना पड़ता है, मेल आईडी को डालना पड़ता है, मेल को लिखना पड़ता है और फिर सेंड करना पड़ता है। तो मैंने क्या किया, एक माइक्रो Programming बना लिया। मैंने एक माइक्रो Programming बना लिया। अब क्या हुआ कि मैं बस ईमेल आईडी को सिलेक्ट करूंगा और सेंड पे क्लिक करूंगा, ऑटोमेटिकली बैकएंड में क्या करेगा, जीमेल को क्रिएट करेगा, कंपोज करेगा, मेल को लिखेगा, टू सीसी सब्जेक्ट पूरा डालेगा और सेंड कर देगा। और ये काम विद इन सेकेंड में हो जाएगा, 5 से 10 सेकेंड के बीच में हो जाएगा। तो आप VBA micro programming का यूज करते हैं कब, जब आपके पास रिपीटेड वर्क होता है। दूसरी सिचुएशन आती है लेंदी वर्क, कि ऐसा काम जो एक ही बार आया है बट काफी ज्यादा लेंदी है, मैनुअल करना पड़ रहा है, उसमें हम क्या करेंगे, अपने VBA micro programming का इस्तेमाल करेंगे। अब इसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, तो चलिए हम आपको एक माइक्रो बना के बताते हैं कि रिपीटेड वर्क का एग्जाम्पल क्या है। इसके लिए हम थोड़ी सी गूगल की मदद लेंगे। गूगल से हम कुछ लिस्ट निकालने वाले हैं। यहां से हमने गूगल से हमने मान लीजिए ऐड पोस्ट साइट लिस्ट के बाद क्लिक कर दिया।
नहीं, इस पे हाइपरलिंक नहीं लगा है। हमें ऐसा लिस्ट चाहिए जिस पे हाइपरलिंक लगा हो। नहीं, इस पे भी हाइपरलिंक नहीं लगा है। लिस्ट पहले आ जाता था फर्स्ट पे ही। अच्छा, इसको तो दे देखें, नहीं नहीं नहीं, अलग, एक मिनट दे दीजिए। जैसे ये देखिए, इस पे हाइपरलिंक लगा हुआ है। हमने इसको कॉपी किया, इस लिस्ट को हमने कॉपी किया और Excel सीट पे हमने पेस्ट कर दिया। अब मैंने इंटरनेट से एक लिस्ट को लिया हूं और उस लिस्ट को मैंने यहां आपके सामने पेश कर दिया। अब प्रॉब्लम ये है कि मेरा जो लिस्ट है उस पर थोड़ा सा दिक्कत है। Control G, special object and okay, delete. तो इसमें जैसे कि यूआरएल दिख रहा है आपको, लेकिन हो सकता है कि इसमें यूआरएल ना हो, जैसे कि HTTP वगैरह है। अब यहाँ पे ऐसा हो सकता है आपका कि ये आपका इस तरह से हो, HTTP at sale. अब ये .com होगा, .koha, .org होगा, कुछ भी हो सकता है। तो बस क्या है कि इसके ऊपर जो हाइपर लिंक लगा हुआ है उसमें एक्चुअल सारे के सारे है। राइट क्लिक करके अगर आप जाएं एडिट हाइपरलिंक, तो यहां पे आप देखेंगे इसका कंप्लीट यूआरएल। तो मेरे पास जो लिस्ट ऑफ वेबसाइट्स है उसके नेम है, उसका कंप्लीट यूआरएल नहीं है। मैं चाहता हूं कि यहां कंप्लीट मेरा यूआरएल दिखे। तो अब मैनुअल Excel से हम बात करें तो मैनुअल Excel से क्या करना होगा, मैनुअल Excel से आपको हर एक के ऊपर राइट क्लिक करना होगा, एडिट पे जाना होगा और फिर इसकी यूआरएल को कॉपी करके फिर इसके सामने पेस्ट करना होगा।
लेकिन ये काफी ज्यादा लंबी वर्क है। देखिए 40 है तो चलिए आपको 10 या 15 मिनट में हो जाएगा, 400 होगा तो घंटे 2 घंटे में हो जाएगा, 4000 हुआ तो पूरा 1 से 2 दिन लगेगा, और 4 लाख हुआ तो महीना लग सकता है। तो इस काम को लेकिन करना मुझे वन टाइम ही है, ऐसा नहीं कि मुझे हर दिन आता है, आता तो सिर्फ महीने आया तो सिर्फ एक बार है। अब इन फ्यूचर में ये आएगा या नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है। तो क्या करेंगे, हम जाएंगे इसके लिए Visual Basic के ऊपर, इंसर्ट करेंगे मॉड्यूल्स को, और यहां पे देते हैं सब्जेक्ट, सब्जेक्ट नहीं, यहाँ पे फंक्शन बनेगा, फंक्शन बेटर रहेगा। Function URL bracket open n as a range, और यहाँ पे URL equal to n dot hyperlink, यहाँ पे 1 डॉट एड्रेस। बस एक लाइन की कोड हमने लिखा। अब यहाँ पे URL select कीजिए, एंटर मारिए, पूरा लिस्ट आ गया, नीचे ड्रैग कर दीजिए। तो हम VBA का यूज जो करेंगे, हमने क्या किया, बस एक लाइन का कोड लिखा सर, और हमारा जो महीनों का काम था वो काम एक सेकंड में हो गया। This is the power of VBA। अब यहां पे सवाल, हमने आपको दो कंडीशन बताया। पहली कंडीशन जो थी वो थी हमारा रिपीटेड वर्क, मतलब कि जो काम हर दिन या दिन में कई बार या वीक में या मंथ में रिपीटेड करना होता है। हमारा data सोर्स चेंज होता है, बाकी सारे कंडीशन सारे फॉर्मेट सेम होते हैं। हमें data को अपडेट करना होता है और रिपोर्ट को तैयार करना होता है। ऐसे कामों के लिए आप टूल्स बना सकते हैं, इसको मैक्रोज बना सकते हैं, ताकि एक बटन पे क्लिक करें और आपका मैक्रो कंप्लीटली रन कर जाए। अब दूसरा इसमें आता है रिपीटेड वर्क, लेंथी वर्क। जैसे मैंने अभी आपको एक एग्जांपल दिया कि आपका जो काम है वो वन टाइम के लिए है, बट इतना लेंथी है कि बहुत टाइम टेकिंग करेगा, तो उसके लिए VBA use कर सकते हो। अब बोलेंगे सर ऐसा क्यों आप बोल रहे हैं कि आप ये दो सिचुएशन में यूज किया जा सकता है? देखिए VBA programming ऐसा नहीं है कि आप लिए और अप्लाई कर दिए। VBA के लिए आपको सबसे पहले तो एनालाइज करना पड़ेगा, then उसके लिए एल्गोरिथम तैयार करनी पड़ेगी, कोडिंग करना पड़ेगा, कोडिंग का टेस्टिंग करना पड़ेगा कि कोड सही वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। आफ्टर that उसको अप्लाई करेंगे आप। अब जैसे मान लीजिए बॉस ने आपको एक छोटा सा data भेजा कि भाई मुझे इस पे एक समरी दे दो, अब प्रॉब्लम ये है कि वो समरी आप पिवट टेबल से बस 2 सेकेंड में निकाल सकते हैं। अब उसके लिए आप पिवट टेबल की अगर कोडिंग लिखने चले गए, 5-10 लाइन की कोडिंग लिखने चले गए, ये तो बेवकूफी होगी, क्योंकि वो वन टाइम का रिजल्ट है, वो सिर्फ वन टाइम का है। उसके पीछे आप वीबीए Programming लगाएंगे तो आप अपना टाइम और एफर्ट को वेस्ट करेंगे, क्योंकि उसके लिए ऑलरेडी Excel में Programming है। उसी चीज के लिए यहाँ पे इस्तेमाल होता है। सिंपल सी बात है ना सर कि सांप को मारने के लिए लाठी काफी है, तोप की जरूरत नहीं है। सो जो फंक्शन के जरिए के लिए जो चीज की रिक्वायरमेंट है आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। ये तो हो गई ये आपकी डिमांड हो गई। अब बात करते हैं सिचुएशन कि माइक्रो आप किसके लिए बनाएंगे। तो दो चीज जानिएगा, अगर आपने माइक्रो अपने लिए बनाना है तो आप बेधड़क से माइक्रो यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर माइक्रो आप थर्ड पार्टी के लिए, किसी और के लिए बना रहे हैं, तो एक चीज ध्यान रखिएगा कि माइक्रो का यूज कम से कम करें। जब तक बेहद जरूरी ना हो तब तक माइक्रो का इस्तेमाल उस फाइल में ना करें जिसको बहुत सारे लोगों को भेजना है। अब ऐसे मैं क्यों बोल रहा हूं, देखिए वीबीए के अंदर, अगर मैं अपनी स्क्रीन दिखाता हूं, वीबीए के अंदर आप डेवलपर टैब में जाएंगे तो माइक्रो सिक्योरिटी होगा, ये बाय डिफॉल्ट डिसेबल होता है, जिसको अनेबल करने के लिए कल मैंने बोला था आपको। तो डिसेबल से क्या दिक्कत है, देखिए डिफॉल्ट हर एक फाइल के अंदर, हर एक system पे, हर एक office में एक डिसेबल होता है, आपको खुद से अनेबल करना होगा। अब प्रॉब्लम ये होता है कि मान लीजिए कि आपने एक रिपोर्ट बनाया, उसको आपने 200 लोगों या 300 लोगों को मेल किया। अब इसकी गारंटी तो नहीं है कि 300 लोगों के पास वीबीए का स्किल्स होगा और वीबीए से अवेयर होंगे और जैसे फाइल खोलेंगे उसको माइक्रो सिक्योरिटी अलर्ट दिखेगा और वो अनेबल कर दे, इसकी गारंटी नहीं है। तो आपको क्या है कि आपको मेल पे, फोन पे आपको उनको एक्सप्लेन करना होगा कि इसमें वीबीए के फीचर्स लगे हैं, प्लीज अनेबल the macro. तो ऐसी सरदर्दी क्यों पाले सर? सो जब तक बेहद जरूरी ना हो जाए कि हाँ ये फीचर्स वीबीए के अलावा किसी से होगा ही नहीं, तब तक ऐसे फाइलों में वीबीए को लगाना अवॉइड कीजिए। विजय जी मैं सही बोल रहा हूं? विजय जी म्यूट हो गया आपका सर,
ओके, नहीं जी, सही बोल रहे हैं, समझ में आ रहा है।
क्योंकि मैंने इस चीज को फेस किया था सर।
हम्म।
क्या हुआ कि हमने हमारे पास कंपनीज में कुछ लोगों ने अपने हमारे सीईओ को मेल डाल दिया अप्रेजल के रिगार्डिंग।
आप जानते हैं ना, office में जो चम्मच होते हैं उनको ज्यादा मिलता है अप्रेजल, जो नहीं होते उसको कम मिलता है। तो एक बंदा था, उसने क्या किया कि पूरे साल अच्छा से काम किया था, बहुत अच्छा काम किया था पूरे साल। एक छोटी सी बात में अप्रेजल से 3 दिन पहले मैनेजर के साथ तू तू मैं मैं हो गई। उसमें गलती मैनेजर की थी। अब क्या था, अब मैनेजर ने फ्रस्ट्रेशन, वो अपना जो गुस्सा था वो गुस्सा उसके अप्रेजल पे निकाल दिया, अप्रेजल उसका बहुत गंदा किया। तो उसने बॉस को मेल डाला कि मैंने पूरे साल अच्छे से काम किया है, मेहनत से काम किया है, टाइम दिया है, अटेंडेंस भी अच्छी है मेरी, सब कुछ अच्छी है, सिर्फ 3 दिन पहले अगर मैनेजर के साथ मेरी झड़प हो गई, मैं उसमें मेरी गलती नहीं है, मान लीजिए मेरी गलती भी है तो मेरी एक दिन की गलती के लिए पूरे साल का काम को इग्नोर कर दिया गया। समझ गए?
हम्म।
तो इसका मतलब है कि आप आपके मैनेजर के हाथ में है कि किसको अप्रेजल देंगे किसको अप्रेजल ना देंगे, काम का कोई मतलब नहीं है। तो मैं काम नाम छोड़ के मैनेजर से अपने सीएल के पीछे आगे पीछे करता रहा हूँ। जैसे कि सरकारी जॉब्स में होते हैं कि भाई अफसर का घर का सामान, सब्जी, सिलेंडर, बच्चों की स्कूल छोड़ना करते हैं कि वो तो भाई प्रमोशन मिल जाए। क्या ऐसे system यहाँ भी लागू होगी? ऐसी मेल उन्होंने कर दी। अब बॉस को जो था उनको बुरा लगा, बॉस ने तुरंत आया, उसने बोला कि अप्रेजल का एक system होना चाहिए। मैं उस समय था वीबीए डेवलपमेंट टीम में, तो मुझे बुलाया गया, बोला गया कोई सुझाव दीजिए। मैंने बोला कि डेली वर्क रिपोर्ट बनाना होना चाहिए कि डेली बेसिस पे एक फॉर्म होगा, वो डेली बेसिस में हर एम्प्लॉय जाने से पहले भरेगा, इसमें उसका उस दिन का काम का परसेंटेज होगा। Then वो एक फॉर्म होगी मैनेजर के पास, जो मैनेजर डेली इनको एक नंबर देगा, जैसे आज के काम में 10 में से उसको कितने नंबर मिल रहे हैं, समझे। उस नंबर को ईयरली जो है काउंट किया जाएगा। फिर हमें फीडबैक लेना होगा एचआर से भी, हमें फीडबैक लेना होगा एडमिन से भी। एचआर से किसका अटेंडेंस सबसे ठीक है तो वो 10 में से नंबर देगा। ऐसे ही एडमिन जो है वो देगा कि हाँ इसका बिहेव या कंपनी के प्रति कुछ ऐसा तो किया नहीं है, तो वो एक नंबर देगा। सारे नंबर को कोलेट करने के बाद एक स्लैब बनाया जाएगा और स्लैब के अकॉर्डिंग परसेंटेज डिसाइड किया जाना चाहिए। बॉस को अच्छा लगा। अब बॉस ने बोला कि आपको इसका system तैयार करना है। तो मैंने एक फॉर्म तैयार किया और उसकी एक फाइल में data की भाई, क्योंकि 300-400 फाइल्स मुझे डेली आएंगे तो उसको कोलेट करना काफी बहुत बहुत बड़ा प्रॉब्लम थी। तो मैंने क्या किया कि एक फॉर्म बना दिया और उस फॉर्म को मैंने सबको भेज दिया। और एक शेयर ड्राइव जिसको सबका सबका एक्सेस था, उस शेयर ड्राइव में उस डेटाबेस को रख दिया। वो बंदा फॉर्म ओपन करता, अपना डिटेल भरता और सबमिट पे क्लिक कर जाता, तो वो मेरे शेयर ड्राइव में एक के नीचे एक के नीचे स्टोर होते चला जाएगा। सेम मैनेजर्स के पास भी ऐसी थी कि जैसे मैनेजर सब फाइल को खोलता, अपना नाम डालता, उसके टीम के सारे बंदों की लिस्ट आ जाती और वो अपना पॉइंट को डालता और सबमिट कर देता और सीधे फाइल डेटाबेस में चली जाती। सेम एचआर के पास था और सेम एडमिन के पास था। और ये सारे होने के बाद ईयर में पता चल जाता है कि अप्रेजल का कौन जो है किस स्लैब में आ रहा है। बस स्लैब का परसेंटेज आप सेट करें और अप्रेजल आपके साथ निकल जाए, उसकी प्रिंट आउट निकाल के सर को भेज दीजिए। मतलब कि इसमें पूरे साल कुछ करना ही नहीं था, मतलब कि अप्रेजल का काम मात्र 2 से 3 मिनट में कंप्लीट हो जाता था, और भी निष्पक्ष, किसी की पक्षपात नहीं। ठीक है सर।
हम्म। हाँ।
तो इससे बेनिफिट हुआ था। तो उसमें मेरा चैलेंज क्या आया था कि जब मैंने वो फॉर्म वाली फाइल अपने सारे टीम मेंबर को भेजा तो मुझे कम से कम 5 दिनों तक सबको एक्सप्लेन करना पड़ा कि भाई वीबीए माइक्रो को एनेबल करो, वो सिक्योरिटी वार्निंग कोई वायरस की वार्निंग नहीं है, वो आपका माइक्रो डिसेबल है।
समझ
तो आप समझ सकते हैं कितना ज्यादा मुझे मेंटली टॉर्चर हुआ था मैं।
हम्म।
तो इसीलिए हम आपको सलाह देते हैं। उसी दिन से मैंने डिसाइड कर लिया कि हम ऐसे फाइल में मैक्रोज लगाने से अवॉइड करेंगे, क्या बोलते हैं उसको हमारे आम भाषा में कन्नी काटेंगे,
हम्म। हम्म।
जो बहुत सारे लोगों को शेयर होने वाली है। मुझे अगर पता है कि मुझे फलाने को भेजना, मुझे पता है कि वो Excel पे ऑलरेडी चैंपियन है, उसको पता है कि वीबीए माइक्रो एनेबल करना है, ठीक है, लेकिन ग्रुप में भेजना है और मुझे पता है कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होगा वीबीए, ऐसे लोगों को अवॉइड करता हूँ। तो मैंने आपको क्या समझाया कि वीबीए Programming आप वहां यूज करें जहां आपको पता है कि हाँ ये वीबीए से फैमिलियर है। ऐसे फाइल पे वीबीए माइक्रो Programming यूज करना अवॉइड करें जो बहुत सारे लोगों को शेयर होना है। हाँ, आप अपने लिए बना रहे हैं। हम लोग क्या करते थे कि एक रिपोर्ट फाइल होती थी, हम बटन पे क्लिक करते थे, रिपोर्ट बनता था और रिपोर्ट हमारा नॉर्मल बनता था। ऐसा नहीं कि वो उसी फाइल में वीबीए Programming लगा हुआ है, नहीं, एक वो कॉपी करके एक अलग फाइल पे एक नॉर्मल रिपोर्ट बनाया जाता था, उसको हम शेयर कर देते थे। तो ये आपको पता चल गया कि वीबीए माइक्रो हम कब यूज करेंगे और किसके लिए यूज करेंगे।
हम्म। हाँ।
समझ में आ गया सर? कोई डाउट तो नहीं इसमें?
नहीं।
चलिए अब आगे बढ़ते हैं।
अब मैं अपनी Computer स्क्रीन लेता हूं। जैसे कि मैंने कल आपको समझाया कि VBA programming को शुरू करने से पहले आपके पास डेवलपर टैब होना चाहिए और माइक्रो सिक्योरिटी एनेबल होना चाहिए। और तीसरी चीज क्या बताई थी, फाइल को सेव करना।
XLSM format में ना।
अब वो एक छोटी सी प्रॉब्लम होती है। अब जैसे मान लीजिए कि आपने घंटे दो घंटे का मेहनत करके एक माइक्रो को लिखा, माइक्रो सक्सेसफुली रन हो गया, आप खुश हो गए और फाइल को सेव किए। अब खुशी में आप भूल गए कि मुझे चेंज करना है माइक्रो एनेबल वर्कबुक, आपने excel वर्कबुक में सेव मार दिया। आपका 2 घंटे का मेहनत पानी में गया और खुशी तो फिर छोड़िए, उसको बोलना ही क्या है क्या।
सही।
तो क्या करें कि ऐसी चीजों, ऐसी मिस्टेक ना हो, क्योंकि ऐसी मिस्टेक मुझसे भी और हमारे बहुत सारे स्टूडेंट से हुआ है, इसलिए मैं पहले ही इस चीज को बता देता हूं। अच्छा, आपने देखा होगा जैसे मैंने सेव पे किया था, मैंने ब्राउज पे किया था, मेरे पास यहाँ ऑटोमेटिक आ गया, मुझे चेंज करने की जरूरत नहीं पड़ी। ऐसा इसलिए कि मैंने excel ऑप्शन के अंदर में,
वहाँ सेटिंग चेंज कर दिया।
हाँ यहाँ सेव पे हमने डिफॉल्ट कर रखा है, हमने यहाँ पे डिफॉल्ट फाइल फॉर्मेट कर दिया excel माइक्रो एनेबल वर्कबुक। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और दो बच्चे पूछते हैं कि क्या normal data, normal file, normal Excel अगर इसमें हम सेव करेंगे तो दिक्कत होगा? जी नहीं, कोई दिक्कत नहीं होगा। Excel माइक्रो एनेबल फाइल में आप माइक्रो की फाइल भी सेव कर सकते हैं और अपने data को भी सेव कर सकते हैं। तो अगर आप हर फाइल को माइक्रो एनेबल वर्कबुक में ही बना रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं। प्रॉब्लम कुछ जगहों पे होती है, जैसे कुछ ऐसे software है जो कि .xlsx की फॉर्मेट को ही एक्सेप्ट करते हैं, खासकर सिक्यूल वगैरह। तो जब ऐसे फाइलों, ऐसे software पे अपना data अपलोड करना हो तो उसको आप कन्वर्ट कर लीजिए, सेव एज कर लीजिए, ठीक है।
ठीक है।
तो कहने के मतलब है समझ जाइए कि सेव करते समय अगर माइक्रो फाइल में अगर आपने excel वर्कबुक को चेंज नहीं किया तो लॉस होने के चांसेस हैं। लेकिन अगर आप नॉर्मल फाइल से, अगर मान लीजिए आपने सेट कर लिया माइक्रो एनेबल वर्कबुक और सेव करते समय normal file without VBA code वाली फाइल को अगर आप सेव कर दिए Excel enable macro workbook में, तो कोई नुकसान नहीं है, कोई दिक्कत नहीं है, हर चीज स्टोर होगा, समझ गए।
हाँ।
इसलिए इसको आप फिक्स कर सकते हैं।
ओके।
क्लियर है?
हाँ। अच्छा, मेरा एक क्वेश्चन था, जैसे कि हम लोग का ना फाइल साइज जैसे 150 ऐसे ऐसे कुछ कुछ फाइल होती है 150-200 MB की हो जाती है एक एक फाइल, excel फाइल।
कुछ हाँ पूछे जी हाँ,
उसको हम लोग को जब भेजना होता है तो हम लोग बाइनरी में सेव करते हैं, तो अगर बाइनरी जैसे ही मैं सेव करूंगा तो आप बोल रहे हैं macro का जो है वो उड़ जाता है क्या?
और जाएगा।
ठीक है।
माइक्रो सिर्फ माइक्रो एनेबल वर्कबुक ही हैंडल करेगा।
अच्छा, समझ लीजिए मैंने बाइनरी में एक बार सेव किया, ठीक है, बाइनरी फॉर्मेट में सेव करके मैंने सामने वाले को भेजा, अब भेजने के बाद अगर वो उस फाइल को सेव एज करके अगर macro कर लेता है तो क्या वो वापस आ जाएगा?
नहीं आएगा सर, सेव करते समय लॉस्ट हो गया, सेव करते समय तो लॉस्ट हो गया, तो कहाँ से आ जाएगा?
नहीं आएगा। ठीक।
तो हिडन थोड़ी होता है, अगर हिडन हो गया तब ना अनहाइड कर लीजिएगा।
अच्छा, और एक चीज़ बताइए, जैसे हम लोग का है ना, मैं बताया था ना हम लोग का क्या होता है, Excel में सारा वर्किंग हुआ और उसके बाद हम लोग का वो ओरेकल का वो टेम्पलेट उसी Excel के अंदर एक शीट बना हुआ है ओरेकल टैब करके, तो वो ओरेकल का फॉर्मेट है उसके अंदर हम लोग डालते हैं। फिर हम लोग के ऊपर में जैसे होम इंसर्ट, जैसे आपका दिख रहा है ना होम इंसर्ट रो, उसमें एक ओरेकल का टैब आ जाता है।
समझ गए सर। हाँ, जैसे मेरा data स्ट्रीमर का है, उस तरह से होता है।
ठीक है, तो ओरेकल में जब क्लिक करते हैं तो वो ओरेकल का जैसे क्लिक करेंगे उसमें अपलोड का ऑप्शन आता है, फिर अपना यूजर आईडी पासवर्ड देते हैं तो वो अपलोड हो जाता है।
हाँ, वहां पे एक दिक्कत हो सकता है कि आपका जो ओरेकल वाला software है क्या वो .xlsm, क्योंकि इसका एक्सटेंशन चेंज हो जाता है, .xlsm हो जाता है, तो आप इंश्योर हो जाइए कि .xlsm जो है सपोर्ट करता है कि नहीं करता है। नहीं करता है तो सेव एज कर लीजिए अपना Excel फाइल में नॉर्मल।
नहीं, मेरा क्वेश्चन ये था, वो तो XLSM तो मेरा macro इनेबल्ड वर्कबुक हो गया, राइट?
हाँ
तो उसके अंदर एक macro लगा हुआ, अगर मैं उसी फाइल, क्योंकि उसके अंदर मेरे को काफी वर्किंग करनी पड़ती है, तो वो वापस मैं उसके अंदर और एक macro लिख सकता हूँ अपना अलग से क्या?
हाँ, आप तो लिख सकते हैं।
ओके, ठीक है, ठीक है, मेरा यही।
इस वीडियो पे हम आगे डिस्कस कर लेंगे, अभी तो शुरुआत है सर, अभी तो जस्ट फंडामेंटल्स ही बता रहा हूँ आपको मैं,
ठीक है जी।
ठीक है। और दूसरी चीज, आपको जो मैं वेबसाइट का लिंक दिया था उसको स्टडी किया कि नहीं सर?
हाँ, मैंने कल जो आपने भेजा था Excel dash VBA वाला, वो खोल के देख रहा था मैं।
ओके, कुछ सीखने को मिला उसमें?
हाँ, बेसिक चीज थोड़ा समझा। और मैं स्टार्टिंग में बताया ना थोड़ा बहुत किया था तो, लेकिन एक बार आपसे थोड़ा ब्रशअप करके, जैसे जब भी मतलब आप शुरुआत के टाइम तो बताएंगे तो फिर।
जी हाँ, ठीक ठीक।